नमस्कार, जय हिंद। मैं सैनिक समाचार भारत की पत्रकार आप सभी का एक बार फिर स्वागत करती हूँ। बड़ी खबर, हाईकोर्ट ने राजनीतिक प्रचार में सेना के जवानों और लोक सेवकों का इस्तेमाल मामले पर की सुनवाई, केंद्र सरकार से मांगा जवाब। दिल्ली हाईकोर्ट ने पिछले नौ वर्षों में सरकार की उपलब्धियों को प्रदर्शित करके राजनीतिक प्रचार फैलाने के लिए लोक सेवकों और सेना के जवानों के कथित उपयोग के खिलाफ एक जनहित याचिका पर सोमवार को यानी 4 दिसंबर को केंद्र से जवाब मांगा है। कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश मनमोहन की अध्यक्षता वाली पीठ ने कहा कि सरकार को अपनी कल्याणकारी योजनाओं को लोकप्रिय बनाने पर कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए, लेकिन केंद्र सरकार के वकील से पिछले नौ वर्षों में किए गए कामों का प्रचार करने के लिए निर्देश लेने के लिए कहा। न्यायमूर्ति मिनी पुष्कर भी शामिल थी। उन्होंने कहा कि आप हालिया कह सकते हैं, नौ साल क्यों? इसे हालिया मुद्दे या घटनाक्रम बनाएं। वकील प्रशांत भूषण द्वारा प्रस्तुत याचिकाकर्ता ई एस शर्मा और जगदीप एस छोकर ने कहा कि रक्षा मंत्रालय द्वारा किए गए कार्यों को बढ़ावा देने के लिए सैनिकों को निर्देश देने के साथ कई Selfie Point स्थापित किए जा रहे हैं। लोक सेवकों को विकसित भारत संकल्प में विशेष अधिकारियों के रूप में तैनात किया जा रहा है। भूषण ने तर्क दिया कि सरकार की विकास गतिविधियों को प्रचारित करने के बारे में 9 अक्टूबर को रक्षा लेखा महानियंत्रक और 17 अक्टूबर को कार्मिक और प्रशिक्षण विभाग द्वारा जारी संचार जन प्रतिनिधित्व अधिनियम के तहत भ्रष्ट आचरण है, जो सार्वजनिक उपयोग पर रोक लगाता है। उन्होंने कहा कि सरकारी अधिकारियों का इस्तेमाल करने के लिए पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी का चुनाव रद्द कर दिया गया था। यह सरकार का राजनीतिक प्रचार है जो केवल पिछले नौ वर्षों की उपलब्धि को उजागर कर रहा है। यह योजना के बारे में कुछ नहीं कहता है। ऐसा प्रतीत होता है कि सरकार ने लोगों को सभी प्रकार के लाभ प्रदान किए हैं, लेकिन यह योजना के बारे में कुछ नहीं कहता है। अदालत ने कहा कि प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री की तस्वीर का उपयोग करना एक आदर्श है और इन्हें विज्ञापनों के शीर्ष पर देखा जा सकता है, जब तक कि आदर्श आचार संहिता लागू न हो, क्योंकि वे सत्तारूढ़ सरकार के पोस्टर बॉय बन जाते हैं। इसमें कहा गया है कि राजनीतिक प्रचार में ऐसे अभ्यासों में राजनीतिक दल के नाम का उपयोग करना शामिल है। इस प्रकार सरकार अब सैनिकों का इस्तेमाल राजनैतिक प्रचार के लिए नहीं कर सकेंगी। तो यह थी खबर। अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर रखें। बने रहिए चैनल के साथ। इस वीडियो को शेयर करें। वीडियो देखने के लिए मैं आपका दिल की गहराइयों से धन्यवाद करती हूँ। आगे भी मेरे द्वारा दी जाने वाली अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेवें। जय हिंद, नमस्कार।
For more updates, subscribe to our channel and enjoy watching the videos.